नमस्कार, साहित्यिकी कार्यक्रम में आपका स्वागत है। इस कार्यक्रम में आज हमारी चर्चा का विषय है यात्रा साहित्य में उत्तराखण्ड, और इस परिचर्चा में भाग लेने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं लेखक तापस चक्रवर्ती और साहित्यकार विश्वनाथ बेंजवाल जी। तापस जी और बेंजवाल जी, आप दोनों का दूरदर्शन स्टूडियो में स्वागत है, अभिनंदन है। बातचीत की शुरुआत तापस जी मैं आपसे करता हूँ और आपसे मेरा पहला सवाल यही होगा कि आपने यात्रा वृतांत लिखे हैं, जाहिर बात है कि आपने पढ़े भी होंगे। क्या लगता है आपको उत्तराखण्ड को जो हमारा यात्रा साहित्य है, समग्र यात्रा साहित्य हिंदी और अंग्रेजी भाषाओं में कितनी जगह मिली है उत्तराखण्ड को?
मुकेश जी, यात्रा साहित्य के अंदर उत्तराखण्ड को स्थान तो काफ़ी मिला है, लेकिन जिन किताबों में मिला है वो कुछ बुक्स ऐसी हैं जो कि बहुत महंगी हैं, वो आम पब्लिक तक, पाठक तक नहीं पहुंच पाई।
जी। ओके।
अब रहते हैं हम जो आम लोगों ने लिखी हैं, एक कॉमन मैन जाता है पहाड़ में, लिखा है उसने उत्तराखण्ड के बारे में, लेकिन वो प्रतियां इतनी कम छप पाती हैं कि देश भर के पाठक वर्ग तक वो नहीं पहुंच पाती।
हम्म। बहुत बड़ी बात।
ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है।
हम्म।
लेखक काम कर रहा है, लेकिन उसका जब तक प्रोडक्ट आगे तक नहीं जाएगा तो उसको मतलब वो ना तो पब्लिक को पता चलेगा कि ऐसा किसी ने लिखा है। वो साहित्य का, इस तरह के साहित्य का एक प्लेटफॉर्म पर आना साहित्यकार का और उस साहित्य का दोनों का बहुत ज़रूरी है, ताकि लोगों को पता चले कि वास्तव में कितना काम हो रहा है।
हम्म।
क्योंकि मैंने बहुत छोटे स्तर के लेखकों को पढ़ा है, तो मैंने पाया कि उनके अंदर वो दम है, वो क्वालिटी है जो कि देश भर में जाए तो धूम मचा दे।
हम्म। हम्म।
लेकिन आज भी हम राहुल सांकृत्यायन के ऊपर ही डिपेंडेंट हैं, उससे आगे नहीं निकल पाए।
क्या बात। ना, उससे आगे नहीं निकल पाते। हम्म।
जी।
तो तापस जी, आपने एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल उठाया कि वो यात्राएं खूब हो रही हैं उत्तराखण्ड में, उन पर लिखा भी जा रहा है, पर क्योंकि वो नामचीन लेखक नहीं होते इसलिए उनकी किताबें आम पाठक तक नहीं पहुंचती।
जी। जी। यस। बिल्कुल ठीक।
ये बहुत बड़ा सवाल है और इस पर मैं आपसे ही कुछ सजेशन भी, कुछ सुझाव भी आगे लूँगा।
जी। बहुत बड़ा। जी।
इससे पहले कि मैं आपके पास आऊँ, मैं विश्वनाथ बेंजवाल जी के पास जा रहा हूँ। और बेंजवाल जी, जैसे अभी तापस जी कह रहे थे कि लिखा तो जा रहा है लेकिन वो पाठकों तक नहीं पहुंच पा रहा है जो हमारा यात्रा साहित्य है। आपको पहली, पहला तो सवाल मेरा आपसे यही है कि साहित्य और मीडिया ये इस तरह के पर्यटन स्थलों को प्रचारित प्रसारित करने में कितनी बड़ी भूमिका निभाता है, इस पर आपका जवाब।
जी, वास्तव में जो साहित्यकार है वो समाज के प्रतिबिंब को उसको वर्णित करता है और जो समाज में घट रहा है, जैसे पर्यटन का आपने सवाल पूछा तो पर्यटन तो विश्व के सब सर्वाधिक पुरातन व्यवसाय में से एक है और दुनिया के कई देशों ने पर्यटन को आय का प्रमुख जरिया बनाते हुए विकास की ऊंचाई को छुआ है।
हम्म। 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 हम्म।
भारत के परिप्रेक्ष्य में अगर देखा जाए जो साहित्य है तो साहित्य हम वेद पुराणों उपनिषदों के जो काल है उस समय से हम एक प्रकार से वो भी तीर्थाटन और देशाटन पर लिखा गया साहित्य है।
हम्म। क्या बात है। हम्म।
स्कंद पुराण की सात खंडों में
हम्म।
भारत की जो तीर्थ स्थल है, भारत के जो तीर्थ स्थल है, उसके अलावा भारत की भौगोलिक, भारत के पूरे भूगोल का भी वर्णन उसमें मिलता है।
हम्म।
विशेषकर केदारखंड में, केदारखंड में जो पंच केदार हैं, पंच बद्री है, इनका विस्तृत वर्णन देखने देखने को मिलता है।
हम्म। हम्म।
और मुझे लगता है कि यही वजह है कि वेद उपनिषद उपनिषदों के काल से और वर्तमान तक जो साहित्य सृजन हो रहा है, जिन लोग की इसमें पर्यटन में अभिरुचि है और विशेषकर जो घुमंतु पत्रकार हैं, जो लेखक हैं, उन्होंने यहाँ के तीर्थ स्थलों को अपने साहित्य के माध्यम से यहाँ के पर्यटन स्थलों को, जो साहसिक पर्यटक के गंतव्य थे या जो तीर्थ यात्रा से जुड़े हुए थे, पर्यटन से जुड़े हुए, उन विषयों को उजागर करते हुए देश और दुनिया के सामने में सामने उत्तराखंड के इन गंतव्य स्थलों को प्रचारित और प्रसारित किया है।
हम्म। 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 हम्म।
और हम कह सकते हैं कि साहित्य का इसमें बहुत बड़ा योगदान रहा है।
जी।
जी।
बेंजवाल जी, आपकी ही बात से मुझे स्मरण आता है कि तापस जी मेरी बात को एडमिट करेंगे कि मुझे लगता है कि यात्रा साहित्य जिसकी हम चर्चा कर
जी।
जी।
रहे हैं तो उसका, उसके सबसे आदि लेखक जो नज़र आते हैं वो तो कालिदास
कालिदास।
बिल्कुल।
हैं। और कालिदास का साहित्य जब हम पढ़ते हैं उसमें हिमालय और पूरे पर्वत प्रांतर का जो चित्रण है वो, वो दूसरी जगह दुर्लभ है।
हम्म। चित्रण है बहुत ही। इवन उन्होंने कुमार संभव में आ, उनकी जो कालजयी कृति है कुमार संभव में, उन्होंने श्लोक शुरू यहीं से किया है कि अस्तु तरस्याम दिशदेवदात्मा हिमालय नाम नगादि राजा।
तो हाँ जी।
तो इसमें भी पूरे समूचे उत्तराखंड का और हिमालय का जो है वर्णन है वो अद्भुत है, अलौकिक है।
ना। हम्म।
और मुझे लगा वाकई दुर्लभ है वो वो जिस तरह से वर्णन किया
हम्म, क्या बात। तो वही जो आपने कहा कि उपनिषद उपनिषदों से और वेदों से हम यात्रा साहित्य के लेखन की शुरुआत मानते हैं, उसमें बाद की पीढ़ी में कालिदास आते हैं और उनका जो साहित्य है वो आज भी हमारे लिए।
वेदों से। जी जी।
तापस जी, अब आपके पास मैं इस सवाल के साथ आ रहा हूँ कि आपने उत्तराखंड के हिमालय के कई क्षेत्रों की यात्राएं की हैं, आपके लिखे हुए यात्रा वृत्तांत हमने पढ़े भी हैं। पहले तो मैं ये जानना चाह रहा था कि वो कौन से स्थल हैं जिन पर आपने लिख लिया है, और अभी मेरी जानकारी में है कि आपकी सद्य प्रकाशित एक पुस्तक है यात्रा वृत्तांत, उसमें कौन से वो स्थल हैं जिनको हम पढ़ने वाले हैं?
देखिए मुकेश जी, मैंने इससे पहले जो लिखा था वो देश के अन्य राज्यों के लिए था, लेकिन इस बार मैंने अपने करीब 25-26 साल में उत्तराखंड में जहाँ जहाँ यात्राएं की हैं, जिस जिन स्थानों में गए हूँ, उसका विवरण इसमें मिलेगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसमें आपको चौकोरी भी मिलेगा, इसमें गंगोली हाट भी मिलेगा, इसमें आपको नैनीताल, अल्मोड़ा, रानीखेत भी मिलेगा और जागेश्वर धाम भी मिलेगा, हरिद्वार, ऋषिकेश, रुड़की भी मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब जितने स्थान इसमें हैं तो आपको काफ़ी चीज़ें इसके अंदर पढ़ने को मिलेंगी।
हम्म।
और न केवल ये, उसमें वहाँ पे पहुँचने का तरीका, वहाँ की दूरी, ये भी बहुत ज़रूरी होता है।
हम्म। हम्म।
फिर खान पान में जो मुझे समस्या हुई, कहीं पर अच्छा खाना नहीं मिलता, तो वो उसके बारे में भी पता चला आपने घूमने गए और कुछ गलत खा लिया, गलत जगह खा लिया, तो आप बीमार पड़ गए।
हम्म। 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 हम्म।
और इसके अलावा वहाँ पर आ, मेरी पुस्तकों में एक तो मैं जाता हूँ तो उसका मेरा उद्देश्य ये होता है कि मैंने ये पाया उत्तराखंड में ख़ास तौर से कि लोग घर से निकल नहीं पाते हैं।
हम्म।
कई कई मैंने ये देखा कि हमारे राज्य में ख़ास तौर से स्त्रियाँ देहरादून की मसूरी तक नहीं ले गए हैं उनको कोई आज तक।
हम्म। हम्म।
मतलब ये जब मुझे पता चलता है कि कम से कम लोग घर से निकलें, जब तक निकलेंगे नहीं वो देश को क्या मतलब अपने ज़िले को ही नहीं जान पाएंगे।
हम्म। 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 बिल्कुल, बहुत बड़ी बात।
तो पर्यटन का पहला मुद्दा तो यही है। तो उसके अंदर वहाँ के धार्मिक, सांस्कृतिक कोई धरोहर है उसके बारे में बहुत विस्तृत विवरण।
हम्म।
लोग बोलेंगे, बोलते हैं मुझे कि आप तो मैथमेटिक्स की तरह से लिखते हैं, उसको मैथमेटिक्स डालते हैं तो लगता है आपने मैथमेटिक्स में ही कुछ पढ़ाई की है।
हम्म। हम्म।
मैंने कहा मैं एमएससी मैथमेटिक्स में ही हूँ, क्योंकि मैं किसी स्थान पर हूँ तो मैं कितनी ऊंचाई पर खड़ा हूँ, उससे मतलब मेरे सामने जो इमारत है या मंदिर है वो कितना ऊंचा है, कितना पुराना है।
जी। हम्म। हम्म।
जब तक मैं ये फील नहीं दूंगा लोगों को तो लोगों को ये एहसास नहीं होगा कि वो यात्रा वृत्तांत का जो मेन मुद्दा है वो ये पाठक को लगना चाहिए कि वो उस स्थान पर घूम रहा है।
हम्म। बहुत बड़ी बात।
घूम रहा है।
और अगर अच्छा आप लिखेंगे तो एक सिटिंग में पूरी किताब पढ़ेगा, ये उसकी विशेषता है।
हम्म। हम्म।
अगर ऐसा नहीं है तो आपका यात्रा वृत्तांत में कुछ कमी है।
जी जी, ये ये तापस जी, ये ये आपने हम सब के लिए भी एक तरह का
तो ये मेरा कहना।
हम्म संकेत दिया।
संकेत दिया कि जब आप यात्रा वृतांत लिखें तो न केवल अपने अनुभवों को लिखें बल्कि जो चीज़ आपके सामने है उसका क्या पूरा भूगोल है उस पर भी।
बिल्कुल।
और ये ठीक कहा आपने कि इस तरह के जो भी यात्रा वृतांत है, खासकर मैं आपके भी यात्रा वृतांत वृतांत की चर्चा करूं तो उसमें यही एक लगता है कि ये वास्तव में लगता है कि जैसे वो जीवंत रूप में वो मंदिर या वो स्थल हमारे सामने मौजूद जी।
जी। जीवंत रूप में। एक एक और भाषा बहुत सरल होनी चाहिए।
जी।
चलो।
कई बार आप देख रहे हैं हिंदी लिखते हुए हमें अंग्रेजी का कोई शब्द आता है, उसका अगर हमें हिंदी नहीं आता है, जैसे एडवेंचर, अगर आप उसका साहसिक पर्यटन करेंगे तो हो सकता है लोगों की समझ में आए।
जी। हम्म हम्म।
अब एडवेंचर टूरिज्म बोलेंगे तो लोगों की समझ में आ जाएगा।
समझ में आ जाएगा।
तो आपको अपने को एक तरह से मॉडिफाई करना पड़ता है, क्योंकि आपको पब्लिक तक पहुंचना आपकी एक सुगम और सहज भाषा, चाहे वो अंग्रेजी में शब्द है,
सुगम और सहज भाषा जो आम लोग की पहुंच में हो। हम्म हम्म
जी जी
उसको डालना पड़ता है।
जी जी जी।
जी जी। चलिए तापस जी की बात से ही अपना सवाल निकालते हुए विश्वनाथ जी मैं आपके पास आ रहा हूँ।
जी।
और आपसे मैं ये जानना चाहूँगा कि जैसे आपने गंगोली हाट और तमाम दुर्गम दूरस्थ इलाकों की चर्चा की, बेंजवाल जी ऐसा लगता है हमको कि अंग्रेज जिन स्थलों को, जिन पर्वतीय स्थलों को हमको सौंप गए वो तो हमारे नोटिस में हैं, पूरी दुनिया के नोटिस में भी हैं।
हम्म
उसके बाद क्या कुछ हुआ, जबकि हमारे पास इतने सुरम्य और इतने सुंदर तापस जी तो घूमे हैं दूरस्थ इलाकों में, वो जो दुर्गम क्षेत्र हैं पर्वत प्रदेश के, उनको यात्रा साहित्य में लाने के लिए क्या प्रयास होने चाहिए या क्या प्रयास हो रहे हैं, उसमें अगर कुछ कमियां हैं तो उनको कैसे दुरुस्त किया जा सकता है, इस पर मैं आपकी टिप्पणी चाहूँगा।
हम्म जी जी।
सेंट अगस्तीन ने लिखा था कि संसार एक महान किताब, महान पुस्तक है।
हम्म।
और हम अगर घर से बाहर नहीं निकलते तो समझो कि हम उसका एक पृष्ठ भी नहीं पढ़ पाते हैं।
क्या बात है।
उत्तराखण्ड के परिप्रेक्ष्य में अगर देखा जाए तो यहाँ प्राकृतिक, प्रकृति ने यहाँ का जो नैसर्गिक सौंदर्य है वह इतना अनुपम अलौकिक है कि अभी भी मुझे लगता है कि कई क्षेत्र ऐसे जो पर्यटन के नक्शे से ओझल है, उन क्षेत्रों तक अभी न तो किसी सरकारी या गैर सरकारी संस्थाओं की पहुंच है।
हम्म। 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 हम्म।
मुझे लगता है कि उन क्षेत्रों में लेखक साहित्यकार ही जो घुमंतु राहुल सांकृत्यायन की तरह जो अथा तो घुमक्कड़ जिज्ञासा वाले पर्यटक हैं, क्योंकि एक कहावत भी है कि जहाँ ना पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कवि।
हम्म। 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 रवि। हम्म।
तो मुझे लगता है कवि जो है, जो जो हमारे लेखक है, जो साहित्यकार है और जिनको इन पर्यटक स्थलों को आगे मतलब लोगों के सामने लाना है, वो लोग इन जगहों तक पहुंच सकते हैं।
हम्म। हम्म।
और इसके लिए इस तरह का प्रयास किया जाना चाहिए कि माना कि साहसिक पर्यटन के कुछ गंतव्य हैं।
हम्म।
उदाहरण के लिए आसन बैराज है।
हम्म।
आसन बैराज पक्षी प्रेमियों की एक नए हब के रूप में विकसित होता जा रहा है।
जी।
वहाँ पे प्रतिवर्ष जो है बाहर से, साइबेरिया से, चाइना से, मोरक्को से, इन देशों से विभिन्न प्रजाति की पक्षियाँ, माइग्रेटेड बर्ड वहाँ पे आती है।
हम्म।
अगर उस क्षेत्र को और प्रकाश में लाने के लिए इस तरह के साहित्यकारों, पत्रकारों को वहाँ बुलाया जाए, वो उस चीज़ का वहाँ अध्ययन करें और अपने साहित्य में इस स्थान को, इस जगह को स्थान दे।
क्या बात है। हम्म। हम्म।
ठीक जैसे आसन बैराज को पक्षी प्रेमियों की हब के रूप में, साहसिक पर्यटन के रूप में कौडियाला को, जो रिवर राफ्टिंग का एक बहुत बड़े केंद्र के रूप में विकसित होता जा रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक प्रकार से वहाँ पे गंगा की फेनिल जलधाराओं में जो व्हाइट वाटर रिवर राफ्टिंग का जो करतब लोग दिखाते हैं, वो आम लोग की, आम जो लोग हैं उनकी पहुंच में कैसा है, वो कैसे समझे कि वहाँ पे क्या हो रहा है।
हम्म।
इसके लिए मुझे लगता है कि जो लेखक और साहित्यकार हैं, इन लोगों को उन जगहों पे ले जाकर उनकी जो वो है, उनकी जो महत्व है उसको प्रकाश में लाएंगे तो संभवतः इन क्षेत्रों का भी विकास होगा और लोगों तक इन जगहों के बारे में उनको जानकारी भी लग पाएगी।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी, जी।
बेंजवाल जी के जो उत्तर आपने दिया है बहुत अप्रोप्रिएट दिया है आंसर। इसी से रिलेटेड मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ।
हम्म।
एक दो स्थान है, एक नैनीताल के थोड़ा सा आगे जाके बारेछीना जगह आती है जहाँ पे लाखोडियार, उसमें जो है गुफाएं, मानव ने उसमें चित्र बना रखे हैं, हजारों लाखों साल, पता नहीं कितना पुराना है, किसी को पता ही नहीं है।
बाड़ी छिना, बाड़ी छिना, हाँ। हम्म।
उसका विवरण मेरी पुस्तक में मिलेगा।
क्या बात।
ऐसी जगहों को मैंने कवर किया।
जी।
एक और जगह बताना चाहूँगा, देवलसारी। यह मसूरी से थोड़ा सा धनोल्टी वाले रोड पर जाके बाएं तरफ चले जाते हैं तो देवलसारी गांव आता है, जहां वो स्थान इको टूरिज्म के लिए बहुत पॉपुलर हो रहा है।
हम्म। हाँ, हाँ।
उसको मैंने उसमें स्थान दिया है।
हम्म। जी।
तो उसमें जो तितलियों का स्थान है, विश्व के शायद सबसे अधिक तितलियाँ वहाँ पर आती हैं।
हम्म। अरे क्या बात।
इसको उन्होंने प्रोटेक्ट किया हुआ है, गाँव वाले बहुत जागरूक हैं और पर्यटक आता है तो पूरे गाँव को बहुत अच्छे तरह से वो लोग पर्यटन कराते हैं।
ये ये तापस जी आपकी तरफ से एकदम नई जानकारी है।
ये
देहरादून के बिल्कुल करीब होते हुए हमारी
करीब होते हैं।
बहुत अच्छा स्थान
जानकारी में भी नहीं था कि एक ऐसा स्थान भी है।
हम्म। बिल्कुल।
आपने आसन बैराज की चर्चा की तो पक्षियों का तो है, लेकिन
पक्षियों का और तितलियों तितलियों का
हाँ तितलियों का।
तितलियों का भी कोई स्थान है? तित
नहीं जान।
और ये बेसिकली देवलसारी को कम लोग जानते हैं, जबकि
जी।
हम्म।
जानना चाहिए। उत्तराखंड में भी लोगों को जानकारी कम है। वो नागटिब्बा का बेस कैंप है एक्चुअली,
नहीं है।
जी जी जी।
ओ अच्छा, नाग टिब्बा का बेस कैंप है।
वहाँ से आगे रास्ता नागटिब्बा के लिए जाता है। जी जी
लेकिन तापस जी, जिस दिशा में अब हम लोग चल पड़े हैं, ये ये बहुत सुखद संयोग है कि आज हमारे साहित्यिकी कार्यक्रम में दो लेखक मौजूद हैं और दोनों घुमक्कड़ लेखक हैं जो जो लगातार घूमते रहते हैं और लिखते रहते हैं, तो ये बहुत सुखद संयोग है।
जी
मैं आपके पास इस सवाल के साथ आ रहा था कि उत्तराखंड में हम देखते हैं कि दो सेक्टर आते हैं, एक पर्यटन है, एक तीर्थाटन है, जो परंपरागत आदि गुरु शंकराचार्य के ज़माने से ही जो लगातार चलता रहा है वो तीर्था, एक पर्यटन वाला पक्ष है।
हम्म।
जी।
आप बतौर घुमक्कड़, बतौर लेखक, बतौर साहित्यकार, आप क्या समझते हैं कि पर्यटन तीर्थाटन दोनों एक ही सेक्टर के हिस्से हैं, दोनों अलग-अलग हैं? और अगर दोनों अलग-अलग हैं तो कैसे इनको एक दूसरे को इस तरह से हम इनका संबंध विकसित करें कि दोनों परिष्कृत हों, दोनों विकसित हों?
हाँ, मुकेश जी, कुछ कुछ वर्षों पहले तक जो पर्यटन था वो चार तरह का मुख्यतः माना जाता था, जैसे धार्मिक धार्मिक पर्यटन, एडवेंचर पर्यटन और लेजर, जैसे सिर्फ टाइम पास करने के लिए आप चले गए कहीं पर।
हम्म। हम्म। जी, लेजर, लेजर, हम्म।
एक आजकल दो तीन टर्म्स नई आ गई हैं, जैसे इको टूरिज्म, जैसे मैंने आपको देवलसारी बताया, इस तरह के स्थान भी खूब प्रचलित होने लगे।
हम्म। हम्म।
एक आप देख रहे हैं मेडिको टूरिज्म भी हो रहा है, जिसके अंतर्गत आप योगा,
हाँ, मेडिको टूरिज्म है।
योगा में
वेलनेस, पंचकर्मा, ये चीज़ें भी पॉपुलर हो रही हैं।
हाँ।
तो अब कुछ नई इसमें आप समझ सकते हैं नए इसके सेक्शंस आ गए हैं, तो पर्यटन और मतलब विस्तार विस्तार विस्तृत होता चला जा रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तो इसमें एक तीर्थाटन जो है वो हमारे जो उत्तराखंड का मेन, इसमें दो हमारे उत्तराखंड में काम हो रहा है, वो धार्मिक पर्यटन भी चल रहा है, इसमें एडवेंचर के लिए भी नई नई जगह ढूंढी जा रही हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे टिहरी लेक में अभी गया पिछले महीने, तो उसमें इतना कुछ हो चुका है कि मैं खुद देख के मतलब अचंभित हो गया कि मैं पहले चार पांच बार गया, लेकिन आज अगर आप जाएंगे तो वहाँ पर इतने सारे आपको संभावना नज़र आएंगी और आपको मतलब पूरा एक दिन कम पड़ेगा जब आपको लगेगा।
हम्म। हम्म। क्या बात है।
पहले हम जाते थे और सुबह गए शाम को आ गए, लेकिन आज आप जाएंगे तो आप, मैं समझता हूँ कि अब वो उससे जो नया पुल बना है वहाँ तक जाएंगे तो वो आपको,
हम्म। हम्म। डोबरा चांटी पुल।
डोबरा चाटी।
जी डोबरा चांठी, तो अभी इस बार वो रिपब्लिक डे की झांकी में भी उसको जोड़ा है उन्होंने, आपने पढ़ा होगा आज।
हम्म। हम्म, हाँ, डोबरा चांटी पुल। जी जी
तो इसके अलावा वहाँ पर जो लोग रुकते हैं वो रात को देखना चाहते हैं उस पुल को कि लाइटिंग होती है, तो ये सब चीज़ें हैं।
जी, बहुत सुंदर राइटिंग होती है, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर लाइट।
तो इस तरह के बहुत सारे जगह डेवलप की जा रही हैं और कुछ यात्राओं की दुश्वारियों को दूर करने के लिए चारधाम के जो मार्ग को सुधारा जा रहा है, ट्रेन्स की रीच बढ़ाई की जा रही है, बढ़ाई बढ़ रही है।
हम्म।
इसके अलावा कुछ एक सुरंग का आप पढ़ रहे होंगे आजकल, मसूरी में एक सुरंग बननी है, एक टिहरी लेक के लिए सुरंग बननी है।
जी जी सर। जी। जी।
तो ये धार्मिक पर्यटन पे हम जाते हैं।
हम्म।
तो मैं ये कहना चाहूँगा कि उत्तराखंड में सिर्फ चारधाम यात्रा ही नहीं है, ऐसे अन्य बहुत सारे स्थान हैं जिनके बारे में अभी लोग या तो जानते नहीं हैं, जानते हैं तो वो जाने का साहस कई कारणों से नहीं जुटा पाते हैं।
हम्म। हम्म।
मैं चर्चा करना चाहूँगा जैसे बैजनाथ धाम है, जागेश्वर धाम है, इन इनका भी कोई जो स्थान है चार धाम से कम नहीं है।
हम्म। जी।
यहाँ पे चार नहीं मतलब चालीस धाम होंगे इस तरह के,
कम नहीं है दुर्लभ। हम्म।
बिल्कुल।
हम्म।
लेकिन लोगों को जानकारी नहीं है।
जानकारी।
आप जागेश्वर धाम जाते हैं तो जो स्पिरिचुअलिटी होती है, ऐसा आपको लगेगा कि उस स्थान पर भगवान खुद मौजूद हैं।
हम्म। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
मेरे को ऐसा लगा करीब डेढ़ सौ दो सौ मंदिर हैं वहाँ पर, अभी पता नहीं ज़मीन के अंदर कितने निकल रहे हैं।
हम्म। हम्म।
आप गए होंगे तो ये एहसास वहाँ पे होता है।
हम्म। जी मैं गया हूँ जागेश्वर में गया हूँ कई बार गया हूँ।
एक एक्चुअल स्पिरिचुअल जो हम किताबों में पढ़ते हैं वो वहाँ पर जाके आपको फील होता है।
जी। तापस जी आपने बहुत महत्वपूर्ण एक आपकी ये जो पंक्ति है ये तो बहुत बिल्कुल अंतस में उतरने वाली पंक्ति है कि चार धाम नहीं बल्कि चालीस धाम है बशर्ते ढूंढे जाएँ और उनको विकसित किया जाए।
हम्म। जुड़े जाए।
बिल्कुल।
बेंजवाल जी आपके पास तापस जी ने जहाँ पे बात छोड़ी उसी को आगे बढ़ाते हुए मैं आपके पास आ रहा हूँ और आपसे मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि जैसे तापस जी कह रहे हैं कि स्थल तो बहुत सारे हैं लेकिन वो चर्चा में नहीं है उन पर लिखा कम गया है।
चर्चा में। हम्म।
हमारा जो पाठ्यक्रम है उत्तराखंड का खासकर जो हम इंटरमीडिएट तक कम से कम बच्चों को पढ़ा रहे हैं हायर स्टडी की तो बाद में बात कर लेंगे उस पाठ्यक्रम में उत्तराखंड कितना मौजूद है और अगर नहीं है तो उसकी क्या वजह है इस पर आपकी टिप्पणी।
हम्म। उत्तराखंड हिमालय क्षेत्र का जो जो यहाँ के प्रमुखतम पर्यटक स्थल हैं वो हमारे नौनिहालों के पाठ्यक्रम में नाकाफ़ी है।
जी। ना काफ़ी।
मुझे लगता है कि उस पाठ्यक्रम में यहाँ के प्रमुख प्रमुख जो गंतव्य स्थल हैं, चाहे वो आध्यात्मिक पर्यटन हो, चाहे वो साहसिक हो, चाहे वो जो ये पक्षी प्रेमियों के या अभी तापस जी ने जो तितलियों के बिहार के बारे में चर्चा की, इस तरह के स्थानों का अगर उनके पाठ्यक्रम में समाहित हो तो वो सुरुचिपूर्ण भी होंगे और उनके ज्ञान का वर्धन भी करेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
दूसरा, कई चीज़ें उत्तराखंड के मामले में, उत्तराखंड के संदर्भ में हमारे नौनिहालों को जानकारी नहीं रहती है।
हम्म।
डॉक्टर संपूर्णानंद ने एक जगह पे लिखा हुआ था, लिखा हुआ है कि उत्तराखंड में जो हिमालय का झुकाव है वो आध्यात्मिक की ओर है, जबकि कश्मीर में हिमालय का झुकाव रोमांटिक है।
हम्म। हम्म। क्या बात है।
उन्होंने एक छोटा सा एक इसका एक तुलनात्मक विवेचन किया था।
बहुत बड़ी बात है।
तो मुझे लगता है कि अगर हम इसी तरह के उत्तराखंड के इन स्थानों के बारे में, इनकी विशेषताओं के बारे में अगर अपने पाठ्यक्रम में रखेंगे तो हमारी नई पीढ़ी सशक्त होगी और वो पर्यटन स्थलों के बारे में, यहाँ के पर्यटन गंतव्यों के बारे में और इसके विकास के बारे में और ज़्यादा जागरूक होंगे। और इसके लिए प्रयास आ, बहुत अभी तक जो प्रयास हुए हैं वो मुझे नहीं लगता कि वो इस तरह के हुए हैं कि उसमें संतोष किया जा सके।
हम्म।
और इसमें पाठ्यक्रम में शामिल करने के लिए बचपन से ही, जैसे प्रारंभिक शिक्षा है, बेसिक शिक्षा में, बेसिक शिक्षा में कोई यात्रा वृत्तांत उसमें जोड़ दिया जाए, है ना, बेसिक शिक्षा में यात्रा वृत्तांत जोड़ दिया जाए, या हमारी जो ऐतिहासिक और सांस्कृतिक विरासत की जो यात्रा है नंदा देवी राजजात, उसको पाठ्यक्रम में शामिल किया जाए।
हम्म। जी जी हम्म। हम्म। क्या बात है। हम्म।
बाद के पाठ्यक्रमों में जैसे आप छठवीं, सातवीं, आठवीं में जब बच्चा जाता है, उसमें कुछ हमारे जो आध्यात्मिक उससे जुड़े हुए हैं जो स्थान है उनके बारे में लिखा जाए।
जी जी।
और उत्तराखंड तो बहुत ही समृद्धशाली, हमारी गौरवशाली जो है सांस्कृतिक विरासत है, और सांस्कृतिक विरासत और यहाँ के जो पर्यटक स्थल हैं उनको हम अगर पाठ्यक्रम में शामिल करेंगे तो मुझे लगता है कि वो एक अच्छी शुरुआत होगी। और विशेषकर नई शिक्षा नीति जो अब जिसका क्रियान्वयन होना है उसमें इसको अगर शामिल करें तो ये बहुत अच्छा रहेगा, मेरा ये मानना है।
हम्म। जी जी हाँ, नई शिक्षा नीति हमारे यहाँ अब इंट्रोड्यूस होनी है, जाहिर सी बात है उसमें बहुत सारे पाठ्यक्रम में परिवर्तन भी होंगे।
जी जी।
जी।
उत्तराखंड के परिप्रेक्ष्य में अगर उसमें यात्रा और यात्रा वृत्तांत शामिल होते हैं तो ये इस प्रदेश के लिए भी अच्छा होगा
जी जी जी।
बिल्कुल।
और जाहिर सी बात है वो शिक्षा व्यवस्था के लिए भी सुखद होगा।
जी।
तापस जी, एक सवाल जो मेरे मन में बहुत देर से चल रहा है उस पर उस पर मैं आपका आपकी टिप्पणी ज़रूर चाहूँगा कि एक पर्यटन वाला सेक्टर है, एक तीर्थाटन वाला सेक्टर है और इसी से रिलेटेड एक एक कोट एक उद्धृत किया बेंजवाल जी ने डॉक्टर संपूर्णानंद को कि हिमालय का जो पर्वतीय अंचल है वो आध्यात्मिकता से
बताएं। जी। भी जुड़ा हुआ
उसको जुड़ा बिल्कुल।
भरा हुआ है और कश्मीर का जो है उसमें रोमांटिसिज्म है।
रोमांस है।
अगर हम पर्यटन को भी तीर्थाटन का हिस्सा बनाते हैं तो क्या ये खतरा लगता है?
हम्म।
ये सवाल कहीं कहीं से बीच बीच में उठते हैं कि अगर तीर्थाटन को भी आप पर्यटन मान लेंगे तो आपकी जो तीर्थाटन की पवित्रता है उसके नष्ट होने का
हम्म। हम्म। नष्ट होने का डर।
खतरा।
खतरा है, तो इस पर आपकी क्या टिप्पणी है?
नहीं, ये ऐसा होना नहीं चाहिए, क्योंकि जब आप रोमांस आदि बनाएंगे इस जगह को, तो अभी कई जगह पर आपने देखा होगा लीकर के ऊपर बैन है, हैं, रास्ते में नॉनवेज के दिखाए जाने को भी मना किया हुआ है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो उसका वो रूप रखते हुए है अगर हम विकास कर सकें।
हम्म।
इसका परिणाम ये हो रहा है कि जो बड़े-बड़े होटल आ रहे हैं वो उन एक्टिविटीज़ को होटलों के तक ही सीमित रख रहे हैं।
हम्म। जी। जी।
अब जैसे वहाँ पहाड़ में अगर कोई फाइव स्टार होटल है, धनौल्टी के पास भी है, मसूरी के पास भी है, तो ये लोग उसको कर रहे हैं उन चीज़ों को, लेकिन वो एक आम पब्लिक तक नहीं पहुँच रही है।
जी। जी। जी।
वो एक सिलेक्टेड लोगों को अगर कैटर कर रहे हैं, क्योंकि उनसे हमें रेवेन्यू मिल रहा है।
जी।
हमारा राज्य तभी समृद्ध होगा जब अगर हम उनको रोक देंगे तो घर से आदमी आ रहा है वो उस चीज़ों को लेकर आ रहा है, अब उसको अगर हम बाधित करते हैं तो हमारा रेवेन्यू भी, हमें एक तरफ हमें सरकार का रेवेन्यू भी देखना है, सरकार के इंटरेस्ट भी देखना है, और पब्लिक क्या चाहती है उसको भी देखना है, लेकिन हमें मूल स्वरूप को भी बचाए रखना है।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ। बचाए रखना है।
जी।
तापसी, ये सवाल मैंने इसीलिए क्योंकि आप आपके यात्रा वृत्तांत पढ़ते हुए मैं मैं बड़ा आश्चर्यचकित हो जाता हूँ कि एक तरफ तो आप शुद्ध तीर्थ यात्री होते हैं और दूसरी तरफ जब आप रॉक क्लाइंबिंग पे जा रहे हैं, माउंटेनियरिंग पे जा रहे हैं, तो आप पूरी तरह पर्यटक होते हैं। तो ऐसा दुर्लभ होता है कि एक ही चरित्र में दोनों पक्ष मिल जाएं।
पूरी तरह
इसलिए मैं आपके पास इस सवाल के साथ आया था। पर बेंजवाल जी, अब आपसे मेरा ये सवाल है कि जब जैसे कि अभी तापसी कह भी रहे थे कि जब हम यात्रा वृत्तांत की बात करते हैं तो हम अभी भी राहुल सांकृत्यायन के हिमालय से आगे नहीं बढ़ पाए, जबकि एक पूरे छः दशक सात दशक का समय हमारा बीत गया है।
बिल्कुल। जी।
क्या वजह है कि आज जो हम यात्रा वृत्तांत पढ़ते हैं उनमें वो धार नहीं है कि हम राहुल जी के समकक्ष किसी और को ला सके, क्या वजह है?
बिल्कुल ठीक।
आपने बहुत सही सवाल किया। दरअसल आज जो हमारे लेखक हैं और जो साहित्यकार हैं, लिखने के लिए तो आ, उस जीरो ग्राउंड पे पहुंचना पड़ेगा जहां आप
हम्म।
जी।
जिस स्थान का वर्णन कर रहे हैं वहां तक तो आपको जाना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
और मुझे लगता है कि उत्तराखण्ड में, अगर उत्तराखण्ड के परिदृश्य में, चूँकि हम उसके परिप्रेक्ष्य में ज़्यादा बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो उसमें देखा जाए तो अभी भी यहाँ पे पर्यटन विकास के आधारभूत जो संरचना है, जो अवस्था अवस्थापना विकास का ढांचा है, वो अभी भी उतना सुदृढ़ नहीं है।
जी जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तथापि यहाँ विदेशी पर्यटकों, सैलानियों, शोधार्थियों के आकर्षण का केंद्रीय क्षेत्र बना हुआ है।
हम्म। हम्म।
और जो लेखक हैं वो ऐसे, अब देखो आप, मैं नंदा राजजात की बात करता हूँ, 280 किलोमीटर का पैदल ट्रैक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप जब गांव तक जाते हैं, अब कोई लेखक साथ चल रहा है, आपने लेखक की बात, साहित्यकार की बात की, अगर कोई लेखक साथ चल रहा है नंदा राजजात में तो वो गांव तक तो ठीक है, लेकिन जब वो बुग्यालों के ऊपर जहां पे कि वृक्ष रेखा समाप्त हो जाती है,
जी जी। हम्म।
हम्म हम्म।
हम्म।
वहां से ऊपर चढ़ना शुरू करेगा तो वो हाँफना शुरू कर देगा। और स्वाभाविक है, आपका सवाल बहुत सही है कि जब लेखक बुग्यालों से ऊपर नहीं बढ़ेगा और ऐसे स्थलों तक नहीं पहुंचेगा तो वो क्या वर्णन करेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
राहुल जी ने तो आप ही कहते कि राहुल जी ने कहाँ कहाँ नहीं गए राहुल सांकृत्यायन अपने यात्रा वृत्तांत को लिखने के लिए वो किन किन परिस्थितियों में कहाँ कहाँ रहे, हो सकता कभी उनको भूखा भी रहना पड़ा हो।
हम्म। हम्म।
तो थोड़ा सा जो हमारे आधुनिक जो साहित्यकार हैं, जो नवोदित साहित्यकार हैं, उन्हें आराम तलवी से थोड़ा बचना पड़ेगा।
हम्म। क्या बात है।
और और मुझे लगता है अगर वो वास्तव में सही यात्रा वृत्तांत आम पाठकों तक पहुंचाना चाहते हैं तो उन्हें विषम भौगोलिक परिस्थितियों का भी सामना करना पड़ेगा, कहीं पैदल चलना पड़ेगा, कहीं गाड़ गधेरों को लांघना पड़ेगा, कहीं जो मतलब जैसे तैसे वो उन स्थानों तक पहुंचे और वहां से मतलब उसका एक सजीव चित्रण वो पाठकों के सामने रखे।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो मुझे लगता है उस राहुल जी के ही नक्शे कदम पर बढ़कर एक अच्छा सा यात्रा वृत्तांत पाठकों को दे सकते हैं।
जी।
मेरा ये अपना मानना है।
जी बेंजवाल जी, आपने ये ये कटाक्ष भी था सभी साहित्यकारों पर और साहित्यिक बिरादरी पर कि जब तक आप स्थल में नहीं जाएंगे, वहाँ के लोगों से नहीं मिलेंगे, वहाँ का भोजन नहीं करेंगे,
कटाक्ष
वहाँ का भोजन नहीं करें।
तो जाहिर सी बात है कि आप उस स्थल के पक्ष पर एक तरह से यथार्थवादी लेखन नहीं कर सकते हैं।
नहीं कर पाएँगे। जी।
तापस जी, कौन से स्थल ऐसे हैं, बहुत संक्षेप में मैं आपका जवाब चाहूँगा, जिनको आपको लगता है कि जिन पर लिखा जाना चाहिए और नहीं लिखा गया है उत्तराखंड के परिप्रेक्ष्य में?
मेरे जी उत्तराखंड से संबंधित जो आने वाली मेरी रचनाएं होंगी उसमें तीन चार जगह हैं जो मैं अभी तक कवर नहीं कर पाया और वो इस पुस्तक में उनका स्थान नहीं मिला।
जी। जी।
सबसे पहले तो मैं जाऊंगा यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट दो हमारे राज्य में है।
जी।
वो एक तो है वैली ऑफ फ्लावर्स और दूसरा है नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व।
जी। रिजर्व, ठीक है।
ये दो स्थान हैं, ये अगले मेरे पुस्तकों में मैं इनको करूँगा सम्मिलित। इसके अलावा चंपावत और मुक्तेश्वर, ये दो तीन स्थान हैं जो मैंने छांटे हुए हैं कि मेरा अगला विजिट होगा तो इन जगहों पर होगा।
शुभकामनाएं। जी, और आपको लगता है कि क्योंकि आपने लगभग सभी स्थल टटोल दिए हैं, नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व जो आप चर्चा कर रहे हैं, वो वहाँ तो जब आप जाते हैं तो आप केवल एक भौगोलिक दृश्य को नहीं महसूस करते, बल्कि पूरा एक उसका अपना एक सांस्कृतिक महत्व है नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व का।
बाकी जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
ये पर्यटन और तीर्थाटन तापस जी और बेंजवाल जी इतना बृहद विषय है, इसीलिए हमने इसको स्पेसिफिक उत्तराखंड के परिप्रेक्ष्य में इसको केंद्रित किया कि इस पर अगर हम बातचीत करेंगे तो कई हमारे पास स्थल हैं और उस पर अपनी तरह की बहस हो सकती है कि कुछ विकसित हुए हैं, कुछ नहीं हुए हैं।
जी।
बहरहाल ये बहुत बड़ा विषय है, लेकिन फिर भी बहुत सीमित समय में हम जितनी बातचीत कर पाए उससे कुछ नई बातें सामने आई, कुछ नई स्थलों की हमको जानकारी मिली। आप दोनों हमारे स्टूडियो में आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
ये थी हमारी आज की साहित्यिकी। अगली बार फिर कुछ नए मेहमानों को लेकर किसी नए विषय के साथ आपके बीच आएंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।